वहीं ब्रिजेश्वरी देवी कांगडा में भी अश्वनी नवरात्रे मेले शुरू हो गए हैं कांगडा में लगबग 50 शुरक्षा कर्मियों की तैनाती की गई है मंदिर को लगबग देशी और विदेशी फूलों से सजाया गया है मंदिर के मुख्य गरब ग्रे में थाइलेंड वा हॉलेंड से मंगवाया गया विदेशी फूलों का च्छतर बना कर लगाया गया है शिरी ब्रिजेश्वरी देवी मंदिर कांगडा में अश्वनी नवरात्रे मेले शुरू हो गए है शिरी बिर्जेश्वरी देवी मंदिर कांगडा में रविवार सुभा चार बजे कपाट खुले कांगडा में लगभग पचास सुर्ख शाक्रमियों की तैनाथी की गई है मंदिर को लगभग तीस तन देसी वा विदेशी फूलों से सजाया गया है मंदिर के मुख्य गरब ग्रे में थाइलेंड वा हॉलेंड से मंगवाएगे विशेश फूल का च्छत्र बनाया गया है और गरब ग्रे में लगाया गया है मेले के पहले दिन रविवार को मंदिर परिसर में शत्चंडी महायग्य भी आरभ हो गया है साहेक मंदिर आयुक टेवम एस्डियम कांगडा जतिनलाल ने विदिवत पूजा अर्चनकर नवरातर मेले का हवन यग एकर रसम अधा करके इसका शुभारम किया शक्ति पीट माता शरी बर्जेश्वरी मंदिर में पहले नवरातर में भारी संख्या में शर्धालों ने माग के दर्शन किये और सुभा से ही या लंबी-लंबी लाइने देखने को मिली नवरात्रों के दुरान धारा 144 भी लागू की गई है इसके अलावा नवरात्रे में शर्दालों को लाइनों में सुविधा पुरुट दर्शन करवाने के विशेश प्रबंद किये गई हैं साथ ही विकलांगों के लिए भी पूरुट रूप से नई विवस्ता कि गई हैं निशुलक लंगर्श के अलावा निशुलक लॉशंडाले की भी विवस्ता की गई हैं नवरात्रों में शर्दालों को जादा से जादा सोविधाय मिले और उनको किसी तरह की परेशानी ना हो इसके लिए सभी इंतजाम करने के साथ CCTV कैमरे भी स्थापिट किये गए हैं देखने के लिए और माई के दस्तों के लिए और अशीरवान लेने के लिए भाई माई